कोटेदारों के लिए खुशखबरी है। अब जो सरकार का राशन कोटेदार के माध्यम से जनता को मिल रहा है तो कोटेदार को उसका लाभांश मिलने वाला है। तो कितना लाभांश मिलेगा, कितना पैसा मिलने वाला है, उसकी जानकारी देने वाला हूँ। तो स्कीम है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। अब कोरोना काल में कई महीने से फ्री राशन मिल रहा है सरकार की ओर से, तो इसमें कोटेदारों को कई महीने से पैसा नहीं मिला है। तो जो उसका पैसा है कितना मिलेगा उसका निर्धारण हो गया है। तो कोटेदार का अब जो है विभाग ने, जो पूर्ति विभाग है, डाटा जुटाना शुरू कर दिया है और जो लाभांश की धनरा धनराशि है उसको निर्धारित करने की प्रक्रिया भी तेज हो गई है कि कितनी कितनी धनराशि उसको देनी है और उसका पैसा जो है कोटेदार के अकाउंट में आ जाएगा, जारी कर दिया जाएगा और यूनिट के हिसाब से वितरित मिलेगा। यूनिट के हिसाब से जो उनका पेमेंट मिलने वाला है, खाद्यान्न के हिसाब से, यानी कि जो भी यूनिट है उसके हिसाब से पेमेंट मिलेगा। तो जो लाभांश की दर रखी गई है, पेमेंट की जो दर रखी गई है वो इस प्रकार है। प्रति किलो खाद्यान्न एक किलो पर सत्तर पैसे मिलेंगे। जी हाँ, कोटेदार को कोटेदार को एक किलो पर सत्तर पैसे मिलेंगे। अब आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि एक कोटेदार एक महीने में कितना राशन बांटता है। जब एक किलो पर एक किलो का रेट रहेगा ये। अब आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि कितने किलो पूरे जो है लोगों को मिलता है। और दूसरा जो है प्रति किलो तेल जो मिलता है, रिफाइंड मिलता है या तेल मिलता है, उसका भी जो रेट रखा है सत्तर पैसे ही रखा है। जो एक किलो रिफाइंड वितरित करेंगे कोटेदार तो उसका भी पैसा सत्तर पैसे रखा गया है। तो दोनों का सेम है खाद्यान्न का, जैसे चावल, गेहूँ ये खाद्यान्न में आता है और तेल रिफाइंड इसका भी सत्तर पैसे हो गया। और चना, चना हो गया, चना एक कुंतल के हिसाब से इसका जो प्राइस है रखा गया है, एक कुंतल के हिसाब से सत्तर रुपये। जी हाँ, अगर एक कुंतल उन्होंने वितरित किया है, बांटा है, तो उस पर सत्तर रुपये मिलेंगे। अब आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि कितना कुंतल जो है चना बांटा गया है एक महीने के अंदर। तो इस हिसाब से, और अन्य जो दरें हैं उसकी भी इसी प्रकार से दरें भिन्न भिन्न प्रकार से रखी गई है। तो मैंने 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 बता दिया है क्योंकि नमक वगैरह भी मिला है और एक्स्ट्रा चीज़ें जो मिलती है वो भी इसी हिसाब में लगभग आसपास रखी गई है। तो ये पेमेंट उनका आने वाला है। तो जल्द ही ये पेमेंट उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और कोटेदारों में जो है खुशी की लहर दौड़ गई है, क्योंकि वे कई महीने कई महीने से इंतज़ार कर रहे थे, जैसे कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, उनको कई महीने हो गए हैं राशन बांटते बांटते, लेकिन उनका इस प्रकार का जो लाभांश है, जो कमीशन होता है, जो पेमेंट होता है, वो नहीं आया है। तो कोटेदारों में एक निराशा का भाव जागृत हो गया था।
अब उनमें आशा का संचार हो गया है कि चलो सरकार ने हमारी सुध ली और जल्द ही ये पेमेंट हमारे अकाउंट में आ जाएगा। तो अकाउंट का डाटा और उनका कोटेदार का जो डाटा, वो सारा जो है सरकार के जो डिपार्टमेंट के कर्मचारी है, पूर्ति विभाग के, उन्होंने डाटा जुटाना शुरू कर दिया है, जिससे कि उनके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र किया जा सके। तो ये जानकारी थी कोटेदार के लिए। और कमीशन मैंने बता ही दिया है कितने कितने मिलने वाला है, ये मैंने मैंने बताया। और बाकी अन्य जो सामान मिलता है वो भी आप इसी हिसाब से मोटा मोटा लगा सकते हैं, ये तो कन्फर्म है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और इसको शेयर भी कर देना और लाइक भी कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।